नमस्कार दोस्तों, learning2gether में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को quadratic equations के कुछ ऐसे टिप्स बताने वाला हूं जिस जिससे कि आप लोगों को बड़ी ही आसानी से बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने में आसानी होगी। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि quadratic equations कुछ इस तरीके से आते हैं हमारे बैंक के एग्जाम में। जैसे आ, हमने लिखा three x square minus sixteen x plus twenty one equal to zero. एक और होता है क्वेश्चन, मान लो y का है six y square plus twenty five y plus twenty one is equal to zero. दोस्तों, इसमें करना क्या होता है, सबसे पहले हमें इसे इसे सॉल्व करना होता है, x की वैल्यू निकालनी होती है, फिर y की वैल्यू निकालनी होती है। उसके बाद फिर हमें इनको चेक करना होता है कि x is greater than y है या x is less than y है या x is less than equal to y है या x is greater than equal to y है या फिर इनमें से को, कोई भी नहीं है, मतलब x is equal to y है, ऐसा कुछ। तो दोस्तों, इसमें हमें बहुत सारी प्रॉब्लम होती है। जैसे अगर मान लो ये तो थोड़ा एक एक छोटा सा ही क्वेश्चन है, इससे भी कुछ बड़े बड़े क्वेश्चन आ जाते हैं जिसे हमें सॉल्व करने में मिनिमम थर्टी सेकेंड तो लगते ही लगते हैं, इससे कम तो नहीं लगता। लेकिन दोस्तों, मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगा जिसकी वजह से आप within two second within two second आप लोग इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, आप अपना टाइम बचा सकते हैं बैंक के एग्जाम्स में। दोस्तों, इसके लिए हमें क्या करना होगा, इसके लिए हमें ये जो सिंबल्स दिए हैं इन सिंबल्स को ही हमें सिर्फ रिमेंबर करना होगा कि इस सिंबल्स के यूज़ से हम कैसे बहुत फास्टली इस इक्वेशन को सॉल्व कर सकते हैं। दोस्तों, जैसे मान लो कि हमने ये क्वेश्चन लिखा, इसे जब हम सॉल्व करेंगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, परंतु हमें सिंबल को देखना है। दोस्तों, अगर यहाँ पे माइनस दिया है x की वैल्यूज़ में, अगर हमें माइनस और सेकंड वैल्यू प्लस मिलता है, और y equations में अगर first value first first equations में सेकंड इक्वेशन में अगर सिंबल प्लस मिलता है, सेकंड में प्लस मिलता है, तो ऐसे में दोस्तों हमें क्या करना होता है कि इस इक्वेशंस को अगर आप रिमेंबर कर लेते हैं कि माइनस प्लस और प्लस प्लस आता है x में और y में, तो इससे हम by default x is greater than y लिख करके आंसर को टिक मार सकते हैं बिना किसी इक्वेशंस को सॉल्व किए। अगर यही वैल्यू अगर अपोजिट आती है, मान लो अगर ये प्लस प्लस है और माइनस माइनस आती है x और y की वैल्यू, तो हम इसे भी आराम से x is less than y लिख सकते हैं। इसका मतलब दोस्तों जिस तरफ सॉरी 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 यहाँ पे प्लस होगा, जिस तरफ माइनस और प्लस होता है, जिस तरफ माइनस प्लस होता है दूसरी तरफ प्लस प्लस होता है, तो माइनस प्लस की वैल्यू जो होती है वो हमेशा ग्रेटर देन होती है, हमेशा ग्रेटर होती है। ये ये दोस्तों आप लोग रिमेंबर कर लो, और ये बहुत ही आसान है, सिर्फ क्वेश्चंस को देख के आप इसका आंसर दे सकते हो।
दोस्तों एक दूसरा ट्रिक मैं आपको बता दूं, एक दूसरा ट्रिक भी इसी तरीके का है। मान लो अगर हमने इसमें फर्स्ट वैल्यू अगर प्लस माइनस का हो, सेकंड वैल्यू भी अगर प्लस माइनस का हो, ठीक है, ये x की वैल्यू और y की वैल्यू की बात कर रहा हूँ। अगर x की x equation में भी अगर फर्स्ट वैल्यू प्लस माइनस हो और y equation में भी अगर वैल्यू प्लस और माइनस हो, ठीक है, तो ऐसी स्थिति में ये इसका क्वेश्चन भी होगी जो होगी वो x equal to Y होगी, यानी कि हम सी एन डी लिख सकते हैं, can not be determine. Direct tick मारेंगे दोस्तों, बिना किसी बिना किसी प्रॉब्लम का डायरेक्ट टिक मार के हम लोग निकल सकते हैं। ये अगर आप इस अगर आपको विश्वास नहीं हो रहा तो आप कोई भी क्वेश्चन चेक कर लो, अगर उसमें सिंबल इस चीज़ को चेक करो, ठीक है, या इस सिंबल को चेक करो और आप देख लो कि आपका जो आंसर होता है वो हमारे इस ट्रिक से सॉल्व हो रहा है या नहीं हो रहा है, है ना दोस्तों। जैसे एक और मैं अगर आपको ट्रिक बता दूं, जैसे मान लो कि हमने फर्स्ट इक्वेशन जो है x का है, अगर वो माइनस माइनस में है और y का जो इक्वेशन है वो भी अगर माइनस माइनस में है, तो इसका भी जो आंसर आएगा हमारे पास वो भी होगा x equal to Y, यानी कि हम लिख सकते हैं can not be determine, बिना किसी इस क्वेश्चन को सॉल्व किए दोस्तों, बिना इस इक्वेशन को सॉल्व किए हम लोग इसे लिख सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो हमने कितने ट्रिक सीखे, एक ट्रिक ये सीखा, ठीक है दोस्तों, फिर एक ट्रिक ये सीखा और एक ट्रिक ये सीखा। एक और हमारे पास ट्रिक होगा दोस्तों, मैं आपको वो भी बता दूं। एक, एक अगर इसी में बता देता हूँ मैं एक और ट्रिक। मान लो कि अगर आपके पास एक वैल्यू प्लस और माइनस में हो, ठीक है, और दूसरी वैल्यू भी अगर माइनस माइनस में हो, है ना दोस्तों, तो ये भी सी एन डी के कैटेगरी में ही आएगी, ठीक है। अगर अगर दोनों तरफ की वैल्यू अगर दोनों तरफ की वैल्यू अगर माइनस माइनस में आती है, जैसे कि अगर ये माइनस माइनस में आ जाए और y की वैल्यू भी माइनस माइनस में आ जाए, तो ये भी सी एन डी के कैटेगरी में आएगी। आपको विदाउट सिर्फ सिंबल देखना और टिक मार के निकल जाना दोस्तों। Within one to two minutes आप पांच क्वेश्चंस आराम से सॉल्व करके निकल रहे हो, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, ठीक है दोस्तों। तो मैं आपको एक फेयर कर दूं इस पेज को ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाए, है ना। जैसे हमने क्या बताया, मैंने मैंने फर्स्ट ट्रिक बताई आप लोगों को, ठीक है, हमने फर्स्ट ट्रिक बताई आपको कि अगर वैल्यू अगर x की वैल्यू अगर माइनस और प्लस में आए, ठीक है, और y की वैल्यू अगर प्लस प्लस में आए, तो x की value always greater than y होगी। इसे टिक लेके निकल जाना है। दूसरी क्या, इसी के अपोजिट अगर आती है, मान लो अगर ये x value plus plus में हो और y की वैल्यू अगर माइनस प्लस में हो, तो माइनस प्लस की वैल्यू हमेशा बड़ी होती है, तो इसमें x less than y हो जाएगी, इस तरह की ये वैल्यू आएगी। सो दोस्तों तीसरी ट्रिक मैं आपको बता दूं, तीसरी वाली है जो हमने अभी ये डिस्कस किया था कि अगर फर्स्ट वैल्यू प्लस माइनस की हो, सेकंड वैल्यू भी अगर प्लस माइनस की हो, हैं, तो ये भी आपका क्या होगा, ये x equal to Y या एक या फिर इसे can not can't be determine हम लोग लिख सकते हैं, can not be determine, है ना दोस्तों, can not be determine, C N D की कैटेगरी में आएगा ये। चौथा था क्या, अगर ये फर्स्ट वैल्यू हमारी प्लस माइनस की हो, सेकंड वैल्यू अगर माइनस माइनस की हो जाए तो भी ये सी एन डी की कैटेगरी में आएगी। अगर अगर ये वैल्यू माइनस माइनस में आ जाए और ये वैल्यू भी अगर माइनस माइनस में आ जाए, एक्स की वैल्यू, दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे कंफ्यूज मत होना, ये ये इक्वेशंस अलग अलग हैं, यहाँ पे एक्स इक्वेशंस है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, ठीक है, और ये वाई में यहाँ पे वाई है, वाई है, वाई है, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। तो मैं बता रहा था कि अगर दोनों तरफ की वैल्यू माइनस माइनस में हो तो ये भी हमारी value category C N D में आती है, यानी can not be determined में आती है, ठीक है ना दोस्तों। तो इसे आप जब भी सॉल्व करोगे तो इस चीज़ को ध्यान रखना, इन सिंबल्स को याद रखना, इस सिंबल को याद रखना, ये हमेशा इस इस कैटेगरी में आएगी, ये सिंबल हमेशा इस कैटेगरी में आएगी, ये सिंबल हमेशा इस कैटेगरी में आएगी, ये भी इस कैटेगरी, ये जो क्वेश्चन, ये जो तीन है ना, थ्री फोर फाइव, ये जो है ना हमारे, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तीनों अगर ये चीज़ आ जाए, ये तीनों ये तीनों हमारे सी एन डी की कैटेगरी में आएगी दोस्तों, ठीक है। और ये हमारी आएगी x is greater than y, x is less than y, अगर इस सिंबल के अकॉर्डिंग आएगी, ठीक है दोस्तों। तो इसे आप लोग बिल्कुल रिमेंबर कर लो, बिल मतलब समझ लो कि अभी इतने टाइम की बचत होगी। ये ये अगर अगर ये पांच अगर ये अगर हमारे पांच क्वेश्चन पांचों इस तरीके से आ गए ना, तब तो आपकी तो बल्ले बल्ले हो गई भाई, इतना तो जान लो आप। और अगर नहीं आए तो कम से कम दो तीन क्वेश्चन तो मैच हो ही जाती है। पिछले पिछले बार जो एग्जाम हुआ था उसमें से तीन क्वेश्चंस ऐसे आए थे जो बिल्कुल इन सिंबल्स के के अकॉर्डिंग थे। और और कई लोगों ने जिन जो हमारे रेफरेंस के थे, जिन्हें जिन्हें मैंने बोला था कि इस तरीके से बना सकते हो, मैंने ऐसे एक्सपेरिमेंट कर चुका हूँ, कई इक्वेशन मैंने सॉल्व किए हैं, सॉल्व पूरा इक्वेशन मैंने सॉल्व किया और सॉल्व करने के बाद मैंने इसके अकॉर्डिंग मैंने देखा तो बिल्कुल सही बैठ रहे थे सारे के सारे। तो दोस्तों आप भी चेक कर सकते हो, ऐसा नहीं कि मैं जो बोल रहा हूँ मैं आप आंख बंद करके मान लो, ऐसी कोई बात नहीं है, आप भी चेक कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो आप इसे एक बार देख लेना और ये बहुत ही बेटर है, बहुत ही अच्छा है ये, है ना दोस्तों। तो आप लोग या तो आपको रिमेंबर हो गया होगा दोस्तों, एक बार फिर से मैं साफ कर दूं, ठीक है। हमारे जो इक्वेशंस थे, एक थे हमारे माइनस प्लस प्लस प्लस, एक थे हमारे प्लस प्लस माइनस प्लस, ये दोनों है ना, ये x is greater than y में आएंगे और x is less than y में आएंगे। फिर हमारे एक तीसरे वाले जो थे हमारे प्लस माइनस प्लस माइनस, ये जो हमारे हैं, और एक थे हमारे mine plus minus minus minus, ठीक है दोस्तों। और एक हमारे माइनस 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 माइनस, ये ये जो तीनों आएंगे ना हमारे, ये हमारे तीनों आएंगे सी एन डी की कैटेगरी में आएंगे, can not be determine की कैटेगरी में आएंगे, ठीक है दोस्तों। तो इन पांचों को आप रिमेंबर कर लो, ये बहुत ही बेटर है। और ऐसे ही और भी मज़ेदार ट्रिक्स के लिए आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि मैं नेक्स्ट और भी ऐसे ट्रिक्स अपलोड कर सकूं, ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आप बड़े आसानी से इन सब चीज़ों को देख लें, समझ लें, सीख लें, ताकि आपके आने वाले एग्जाम्स में आपके बहुत काम आएंगे दोस्तों। तो वीडियो को लाइक करना।